नमस्ते दोस्तों आज हम देखने वाले हैं mutual fund उसके बारे में पूरा जानकारी लेने वाले है आर्थविवस्ता में उसके क्या भूमिका है mutual fund की अगर आप हमारे यूटुब चैनल पे नए है तो यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजो में देऊए बेल आइकन को क्लिक करना मत बुले और वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करे mutual fund का मतलब क्या है mutual fund एक प्रकार का समूह निवेश है या mutual fund सामूहिक निवेशों का एक पेशावेर प्रबंदित फर्म है निवेशों का एक समूह स्टॉक बॉंड अपतकाली निवेश या अन्य प्रतिभूतियों में सयुप्तरूप से निवेश करता है यह समूह निवेश एक फंड मैनेजर द्वारा प्रबंदित किया जाता है जो फंड के निवेश को निवधारित करता है और लाव और हानी खाता रखता है mutual fund के प्रकार चार है mutual fund को जोखिम वापसी आकार और निवेश के आधार पर कई श्रेनियों में बाटा गया है equality funds, fixed income funds, hybrid mutual fund, solution oriented mutual fund equality fund, यह स्कीम सीधे शेयरों में पैसा लगाती है यह स्कीम short term से risky हो सकती है लेकिन long term में यह आपको बहतरिन रिटन्स कमाने के मदद करती है company के आकार के आधार पर उन्हें छोटे cap, mid cap और large cap में विभाजित किया जाता है इस प्रकार के mutual fund उन लोगों द्वारा पसंद किये जाते है जो जोकिम उठाना पसंद करते है fixed income funds, इस प्रकार के mutual fund मालिकों के निश्चित रिटन देते है fixed return fund है corporate bond, सरकारी bond या अन्य रनसाधन प्रबंद मूल रूप से अपने निवेशों को व्याज आए देता है इस प्रकार का उन निवेशों द्वारा किया जाता है जो जोकिम नहीं उठाना चाहते hybrid mutual fund है exchange traded fund means ETF एक से अधिक प्रकार की निवेश सुरक्षा जैसे stock और bond में निवेश करते है ये mutual fund scheme equality और debt दोनों में निवेश करती है इन योजनाओं को चुनते समय निवेशों को अपनी जोखिम लेने की श्रमता का ध्यान रखना आवश्चक होता है solution oriented mutual fund solution oriented mutual fund scheme एक विशिष्ट लक्ष या समाधान के आनुसार बनाई जाती है इन में सेवानूरती योजनाए या बच्चे की शिक्षा जैसे लक्ष हो सकते है आपको इन योजनाओं में कम से कम पाच वर्ष के लिए निवेश करना आवशक है mutual fund की सुविधाय और लाप रिस्क डाइवर्सिटिफिकेशन equality और debt security में fund का डाइवर्सिफिकेशन चल निवेश अपनी आवशक्ता के आनुसार अंशिक या पूर्ण निकासी कर सकता है पारदर्शित निवेशकों को पतार होता है कि पैसे कहा लगाया जा रहा है कम लागत mutual fund के निवेश करते समय कोई प्रवेशभार नहीं है व्यावसाइक प्रवंदन उद्योग विशेशद्य निदियों का प्रवंदन करते हैं करकुशल निवेशों को equality और debt fund के करलाब मिलता है लचिलापन एक fund से दुसरे fund में निवेश fund स्विच करने के लचिलापन आर्थिक विकास में mutual fund की भूमी का क्या है जैसे कि mutual fund की परिभाषा कहती है कि विविन्न निवेशों को और समस्तानों द्वारा सामुहेक निवेश का एक पूल यहां आर्थव्यवस्ता में निवेश के उद्योशों के लिए धन की व्यवस्ता करने में मदद करता है यहां निवेश के माध्यम से जनता की छोटी बचत से जुटता है हम जानते हैं कि भारत जैशे विकसंशिल देशों में पुंजी संचे का आबाव है इसलिए म्यूच्वल फंड पुंजी संचे में मदद करते हैं जो भारत जैशे विकसंशिल देश के विकसित विकास के लिए महत्वपूर्ण है यहां घर में धन की बेकार जमाखूरी को हदसोहित करता है यहां देश में निवेश का वातावरन बनाने में मदद करता है यहां रोजगार सुरुजंश में सहायक है इसलिए निशकर्श रूप में यहां कहना बुद्धिमानी है कि म्यूच्वल फंड देश में कई बड़े निवेश परियोजनाओं को बीजरोपन के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिये हुए बेल आइकोन को क्लिक करना मत भूले लाइक कमेंट शेयर करे